नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल ADMISSIONWala पर। और जैसे कि आपको पता होगा, जिनको पता नहीं उनको बताना चाहता हूँ, b pharmacy की फाइनल मेरिट लिस्ट और सीट मैट्रिक्स दोनों पब्लिश हो चुका है। अब आप आपका फाइनल मेरिट देख सकते हो, वो भी देखेंगे कैसे देखना है, और हम Merit List भी देखेंगे और सीट मैट्रिक्स को भी समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना देरी के करते हैं वीडियो में शुरुआत। तो दोस्तों, जैसे आप आपके पोर्टल पर आओगे तो यहाँ पर आप फाइनल मेरिट नंबर आपका चेक कर सकते हो। यहाँ पे पूरा लिस्ट है वो डाउनलोड करके आप देख सकते हो कि पूरे Maharashtra के स्टूडेंट्स का मेरिट लिस्ट आपको यहाँ पर अवेलेबल होगा। इंडिविजुअल स्टेटस आप देख सकते हो, यहाँ पे क्लिक किया तो ये आएगा। यहाँ पे आपको आपका application ID, date of birth डालना है और आपका इंडिविजुअल का स्टेटस यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आपको पूरा मेरिट लिस्ट का स्टडी करना है, देखना है, तो यहाँ पे क्लिक करके आप उस मेरिट लिस्ट पर जा सकते हो। तो ये है फाइनल मेरिट लिस्ट आपका। तो फाइनल मेरिट लिस्ट में 48,125 स्टूडेंट्स अब हो गए, ताकि जो हमने देखे थे प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में वो 47,765 स्टूडेंट्स थे। तो, तो इसमें आ, कुछ स्टूडेंट्स तो बड़े हैं और इसका मतलब ये है कि आपका मेरिट नंबर थोड़ा सा पीछे किसका हुआ होगा, थोड़ा सा आपके मेरिट नंबर में डिफरेंस आया होगा। आप इंडिविजुअल देख सकते हो, थोड़ा सा वो आने वाला है, वो आता ही है हर कोर्स का। जब प्रोविजनल मेरिट और मेरिट लिस्ट और फाइनल मेरिट लिस्ट के बीच में जो ग्रीवेंस पीरियड होता है उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स उनका ग्रीवेंस डालते हैं और उनका अप्रूवल के बाद वो मेरिट लिस्ट में शामिल हो जाते हैं और उसकी वजह से मेरिट लिस्ट में स्टूडेंट भी बढ़ते हैं और फिर आपका मेरिट नंबर भी नीचे आता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के मेरिट नंबर में अब आपको फ़र्क दिखाई दिया होगा। मेन सब्जेक्ट जो है हमारे इस वीडियो का वो है सीट मैट्रिक्स, और हम चलिए सीट मैट्रिक्स की तरफ जाते हैं। तो सीट मैट्रिक्स भी अब पब्लिश हो चुका है, देख सकते हो आप। सीट मैट्रिक्स समझने की कोशिश करेंगे हम तो यहाँ पर कॉलेज का नाम होगा, उसके बाद उसका स्टेटस होगा, कैसा है वो, गवर्नमेंट है, एडेड ऑटोनॉमस है, नॉन ऑटोनॉमस है, कैसा उसका स्टेटस यहाँ पर होगा, उसका चॉइस कोड वहाँ पर होगा। हालांकि चॉइस कोड पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है आपको, वहाँ पर जब आप ऑप्शन फॉर्म भरोगे तो कॉलेज के नाम के सहित आपको सर्च में आएगा। उसके बाद कोर्स है, और ये एस आई का मतलब है सैंक्शन इनटेक, उसकी इनटेक यानी कि उसको कितनी जगह भरने की परमिशन है उस कोर्स के लिए, तो 60 की है। पूरे Maharashtra स्टेट, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज है, पूरे सीट्स ये Maharashtra सीट हो जाएंगे। माइनॉरिटी ये स्टेटस वाला कॉलेज नहीं है और ऑल इंडिया का उनके पास सीट नहीं है, क्योंकि ये जैसे कि मैंने कहा गवर्नमेंट कॉलेज है। बाकी सीटों का बंटवारा आप यहाँ पर देख सकते हो। स्टेट लेवल सीटें सारी इस कॉलेज की होगी। यहाँ पर ओपन जी एन जी यानी जनरल की, जनरल यानी कि उसमें लेडीज़ और जेंट्स दोनों भी आएंगे, मेरिट में जैसे आएंगे उसमें दोनों भी शामिल होंगे। और ये एल यानी कि सिर्फ लेडीज़ के लिए सीट ये रिजर्व है। तो यहाँ पर 18 8 ऐसे सीट है। पी डब्ल्यू डी के भी सीट कॉमन सीट है, ओपन के लिए। उसके बाद पूरा पूरे इस पूरे कैटेगरी में जो या फिर इसमें कोई कैटेगरी का टैग नहीं, ऐसा एक सीट है और ओपन के दो पीडब्ल्यूडी की सीट है। डिफेंस का ऐसा ये दो सीट है और एक जिनका कोई रिजर्वेशन नहीं है, ओपन सीट यानी कि ओपन टू ऑल ये होगा एक सीट। तो इसी प्रकार से आपको पता चल जाएगा। कैटेगरी वाइज देखा तो भी आपको पता चल जाएगा कि एससी कैटेगरी के लिए भी कितनी सीट है। ये जनरल की यानी कि इसमें लेडीज़ और जेंट्स दोनों आएंगे और यहाँ पर सिर्फ लेडीज़ के लिए ही ये सीट रिजर्व होगी और ये वर्टिकल रिजर्वेशन है लेडीज़ का, तो सभी कैटेगरी में लेडीज़ की सीट्स होगी। और उस प्रकार से आप देख सकते हो पूरे सीटों का बंटवारा ऑर्फन की सीट यहाँ पर दी होगी। और उसके बाद टी एफ डब्ल्यू एस की सीट आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ई डब्ल्यू एस की सीट यहाँ पर मिल जाएगी। अगर हमने कुछ और कॉलेज देखे जिसका कि अनएडेड है, तो चलिए ये अनएडेड कॉलेज इसमें आपको पता चल जाएगा कि इनका सैंक्शन इंटेक 40 है, तो उसमें से 34 सीट आ गई Maharashtra स्टेट को, 6 सीट चली गई ऑल इंडिया को और बाकी के सीटों का बंटवारा आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और कोई एक दो कॉलेजेस हम देखेंगे, गवर्नमेंट ऑटोनॉमस हमने गवर्नमेंट देखा है, कोई माइनॉरिटी देखिए माइनॉरिटी का एक कॉलेज हम देखेंगे, ये लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी का कॉलेज है, गुजराती माइनॉरिटी का, तो इसमें सैंक्शन इनटेक 100 है, कैप के सीट 80 है, उसमें से Maharashtra स्टेट 25 है और माइनॉरिटी की ट्वेंटी, सॉरी, 51 सीट है। उसके बाद ऑल इंडिया की 4 सीट है, इंस्टीट्यूट लेवल पर 20 सीटें चली जाएगी और ये जो बाकी का Maharashtra स्टेट सीट है उसका बंटवारा आपको यहाँ पर मिल जाएगा कि ये सीटों का रिजर्वेशन कैसा है। तो यहाँ पे पूरा जनरल होगा, बाकी माइनॉरिटी कॉलेज है तो इसमें कोई रिजर्वेशन नहीं आपको देखने को मिलेगा, बाकी सारी सीटें ओपन में आ जाएगी। तो चलिए हमने ये देख लिया, और किसी कॉलेज का हम देखेंगे तो आप आपने जो शॉर्टलिस्ट कॉलेज किए हैं उनका आप देख सकते हो कि आपके कैटेगरी के लिए पर्टिकुलर आपके लिए वहाँ पर कितनी सीट्स अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों, आपने देखा होगा कि फाइनल Merit List आ चुका है और अब फाइनल प्रोविजनल Merit List को कोई अब अर्थ नहीं है। प्रोविजनल Merit List सिर्फ इसके लिए होती है कि एक full proof final Merit List बनाया जाए और अब प्रोविजनल मेरिट नंबर का आप उसे रेफर ना करें। जैसे कि हमने पिछले स्लाइड पर डिस्कशन किया, फिर पिछले कुछ मिनटों पहले डिस्कशन किया कि मेरिट नंबर में हमें बदलाव ज़रूर दिखाई देगा, क्योंकि जैसे कि हमने कहा, हमने डिस्कस किया, कुछ स्टूडेंट्स बीच में आते हैं और वो Merit List में शामिल हो जाते हैं ग्रीवेंसेस के बाद, और फिर उनकी वजह से आपके मेरिट पर फ़र्क होता है और यही मेरिट अब फाइनल है। इससे आपको ऑप्शन फॉर्म भरना है। ऑप्शन फॉर्म भरते समय आपने क्या सावधानी बरतनी चाहिए, ऑप्शन फॉर्म कैसे भरना है, सारे वीडियोज़ चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां जाकर रेफर कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम देखेंगे अगर इससे रिस्पांस अच्छा है तो कि आ, क्या एनालिसिस है, पिछले साल कितने स्टूडेंट्स थे फाइनल Merit List में, कैटेगरी वाइज वो देख सकते हैं हम। तो चलिए रुकते हैं यहाँ पर, फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।